Hello hi everyone, welcome back to my channel. तो मैं deepa Singh आज यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि जो भी आपके घरों में ओल्ड bedsheet होती है या पिलो कवर्स होते हैं, कैसे आप उनको यूज़ कर सकते हैं इजीली। और यहाँ पे मैं frill बना के दिखाऊंगी आपको और उसको एडजस्ट करके भी दिखाऊंगी जिससे कि वो बिल्कुल भी मूव नहीं होगा आपकी bedsheet में। मतलब अगर आप इस तरह से यूज़ करेंगे ना तो बिल्कुल भी वो मूवेबल बिल्कुल भी नहीं होगा, जैसे का तैसे ही रहेगा। आप उसको जैसे लगा देंगे बिल्कुल सिलवटें नहीं आएंगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आपको यहाँ पे मैं pillow cover का यूज़ करके भी दिखाऊंगी कि जो पुराने पिलो कवर्स होते हैं उनको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं अपने घरों में। तो वो भी आप लोग देखिएगा मैं किस तरीके से यूज़ करती हूँ पुराने पिलो कवर्स। तो यहाँ पे मैं आपको जस्ट दो से तीन ही ट्रिक बताऊंगी जो मैं यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे मैं एक देखिए करके भी दिखा रही हूँ। तो पहले मैं यहाँ पे आपको bedsheet से frill बना के दिखाऊंगी कि frill कैसे बनाते हैं इजीली और आप अपने घर पे ही बना सकते हैं। कितना सुंदर प्यारा सा अच्छा सा लगता है। और ऐसे बनाऊंगी कि जिससे कि वो बिल्कुल भी मूव नहीं करेगा एक जगह से दूसरी जगह पे। तो यहाँ पे देखिए अभी ये मैं बेड लगा रही हूँ और देखिए ये बना हुआ है। तो मैं आपको बताऊंगी कितने आसान तरीका होता है बनाने का, बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो यहाँ पे मैं बेड इसी तरीके से लगाती हूँ, इसलिए बेड लगा के मैं आपको दिखा रही हूँ। थोड़ा सा इसको अगर आप इसके साथ मैचिंग कुशन कवर या लगा देंगे अपने बेड में तो वो बहुत ज़्यादा और अट्रैक्टिव और सुंदर हो जाता है। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मेरी frill बन गई है। तो दो से तीन यूज़ करके दिखाऊंगी मैं आपको। ये जो बेड है ये किंग साइज़ बेड है और जो आपको मैट्रेस दिख रही है इसमें ना कोई भी bedsheet फिट नहीं आती है। तो हो सकता है कि आपके पास भी ऐसा हो कि कोई bedsheet फिट ना आती हो अच्छे से। तो यहाँ पे ये अंगूरी चादर है, एसी ब्लैंकेट भी बोलते हैं इसको, पतला सा होता है ये, बट बहुत मूवेबल होता है। मतलब अगर आप इसको अच्छे से फिट ना करें तो बहुत ज़्यादा मूव होता है ये। पर मैं आपको ऐसे ट्रिक बताऊंगी कि जिससे कि बिल्कुल भी मूव नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए मैचिंग मैंने दूसरी अंगूरी चादर ये एसी ब्लैंकेट ले लिया है और इसके मैंने तीन पोर्शंस में इसको काट लिया है क्योंकि चौथी साइड से मैं frill नहीं लगाऊंगी, केवल दो ही साइड से frill, तीन साइड से frill की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे मशीन है मेरे पास, ये उषा की मशीन मैं यूज़ करती हूँ। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। और यहाँ पे देखिए तीन मैंने ये पार्ट तैयार कर लिया अलग अलग और दोनों तरफ से इसकी स्टिचिंग कर ली है। और अब मैं इसको हाफ हाफ कट कर दूंगी क्योंकि frill बनाने के लिए थोड़ा ज़्यादा लेंथ की ज़रूरत होती है। तो अब मैं यहाँ पे कटिंग कर रही हूँ उसको बराबर बराबर लेके और दोनों साइड से मैं अच्छे से स्टिच कर चुकी हूँ। तो अभी देखिए मैं यहाँ पे इसको बराबर रख के कैंची से कट कर लेती हूँ।
जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा तो इसी तरीके से मैं ये जो तीनों है मतलब तीन है तो ये इसके बराबर ही है लगभग लगभग। तो फिर मैं इनको अटैच करूँगी और एक साइड जो है दो frill ये मेरी यूज़ होंगी, जिससे कि इसका जो घेर है ना बहुत अच्छा बहुत प्यारा आएगा। तो मैं इसको पूरा कवर नहीं करना चाहती हूँ बेड को, उससे क्या होगा कि बेड का पूरा लुक ख़राब हो जाएगा। तो मैं बस थोड़ा सा ही उसको कवर करना चाहती हूँ frill के थ्रू, क्योंकि ये जो एसी जो ये ब्लैंकेट है ये कम पड़ रहा है, तो इसलिए मैं उसको जस्ट थोड़ा सा frill बनाऊँगी उसमें। जैसे कि आपको स्टार्टिंग में दिखा होगा तो उतने ही frill बनाऊँगी, ज़्यादा frill नहीं बनाऊँगी। तो बाकी जितने ये दो और हैं तो इनको भी मैं इसी तरीके से कट कर लूँगी, जैसे कि वीडियो में दिख रहा होगा आपको। तो कट कर लिया है मैंने, ये देखिए देखिए ये कट हो गया है मेरे सारे, मैंने कट कर लिया। मतलब इसके लगभग सिक्स पीसेस तैयार हो गए हैं। एक तरफ मैं दो पीसेस लगाऊंगी। तो ये देखिए ये जो है ये पूरे तरीके से कंप्लीट इसमें नहीं फिट बैठती है, ये देखिए। तो इसके किनारे से मैं लगाऊंगी और थोड़ा सा पोर्शन मैं छोड़ दूंगी जो कि मुझे अंदर दबाना होगा, तो उसमें मैं frill यूज़ नहीं करूँगी। बाकी देखिए थोड़ा सा बच रहा है तो मैं इसको कट कर लेती हूँ, जिससे कि क्या होगा, frill जो करूँगी ना तो उसकी फिटिंग बहुत ही अच्छी आएगी। तो इसलिए मैंने साइड का थोड़ा सा पोर्शन ये कट कर लिया है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। और फिर मैं ये धागा ले रही हूँ यहाँ पे, तो मैं इसकी लेंथ का ही धागा लूँगी frill बनाने के लिए, यहाँ से यहाँ तक। देखिए ले लिया है मैंने, तो यहाँ से बिल्कुल यहाँ तक इसको एडजस्ट कर लिया है। अभी मैंने केवल धागे से ही इसको सिला है। आ, मस दो, तो देखिए दो तरफ मैंने लगा दिया है इस तरीके से, और इसकी नाप ले ली है। और एक ये मैंने स्टिच कर लिया है मशीन से, मतलब सुई के बाद मैंने मशीन से भी इसको स्टिच कर चुकी हूँ। अब ये देखिए ये तीनों ही मैंने अच्छे से स्टिच कर लिए हैं इस तरीके से। और फिर ये जो धागा है ग्रीन कलर का मैंने यूज़ किया है, इसको आराम से निकाल सकते हैं, बहुत इजी होता है निकालना। देखिए निकाल लिया है मैंने, सभी से निकाल लिया था, बहुत आसान होता है इसको निकालना। अब मैं क्या करूँगी फ्रेंड, अब इसको मैं लेके उल्टी तरफ से स्टिच करना स्टार्ट कर दूँगी, दोनों के उल्टे साइड लेकर के स्टार्ट कर देती हूँ मैं स्टिच करना। यहाँ से थोड़ा सा गैप छोड़ूंगी मैं, क्योंकि वो स्टिच आएगी तो उससे फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी जब आप थोड़ा सा गैप छोड़ेंगे तो। तो ये देखिए इस तरीके का है ये। और मैंने स्टिचिंग कर ली है, तो मैंने आपको दिखाई नहीं क्योंकि स्टिचिंग तो दिखाई नहीं जाती है। देखिए frill बन के तैयार है। मैं जस्ट चेक कर रही हूँ कि अभी मतलब ये आ, कैसा बना है, क्या बना है। सो फ्रेंड ट्रिक ये है कि मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी इलास्टिक। यहाँ से मैं इसका लेंथ नाप ले लूँगी यहाँ से यहाँ तक, दोनों साइड कॉर्नर से, दोनों केवल कॉर्नर में ही मैं यूज़ करूँगी। तो देखिए मैंने नाप लेकर के वहाँ पे नाप ले लिया था और ये लगा दिया मैंने, इलास्टिक लगा दिया। आप चाहें तो कोई कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पे। इससे होगा क्या कि आपकी जो bedsheet है ना बिल्कुल भी मूव नहीं होगी। मतलब अगर आपके घर में बच्चे हैं तो ये ट्रिक आपके लिए बेस्ट है। तो देखिए इस तरीके से मैंने ये एडजस्ट कर लिया, दिख रहा होगा आपको। दूसरी साइड से भी मैं जो इलास्टिक है उसको नीचे bedsheet के नीचे दबा दूंगी, बड़े ही आसानी से, पता भी नहीं चलेगा और वो इतना प्यारा सुंदर लुक आएगा। और बिल्कुल ये जो bedsheet होती है ना बहुत ही मूवेबल होती है, मतलब बहुत ज़्यादा खिसकती है इस तरह की जो सॉफ्ट चादरें होती हैं। तो अगर मैं यहाँ पे इलास्टिक लगा दूँगी ये बिल्कुल भी मूव नहीं करेगा, मतलब बच्चे को इतना भी कूदे वूदे तो आपके बिल्कुल सेम टू सेम ऐसी रहेगी विदाउट सिलवटें। आप सोने के बाद भी उठेंगे तो बिल्कुल इसी तरीके की बनी रहेगी। तो मैं इसको एडजस्ट कर देती हूँ। ऊपर के पोर्शन में भी मैंने लगभग एक हाथ के बराबर मतलब जगह छोड़ दी थी, क्योंकि वो अंदर दब जाएगा तो इसलिए वो बिल्कुल भी वैसे भी ऊपर से मूवेबल नहीं होगा। तो आधा पोर्शन मैंने ऊपर से दबा दिया है, वहाँ पे मैंने frill यूज़ नहीं करी थी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मोटा जैसा हो जाता है वहाँ पे, तो इसलिए मैंने वहाँ पे frill यूज़ नहीं करी थी, बट तीन साइड से यूज़ करी है, वो भी थोड़ा थोड़ा और पोर्शन छोड़ दिया है। तो दिख रहा होगा आपको मेरी ये frill वाली bedsheet जो है बनके तैयार हो गई है और कितनी प्यारी सुंदर सी लग रही है। अब मैं आपको pillow cover का यूज़ करके दिखाती हूँ कि pillow cover आप इस तरह से चेयर पे अगर लगा देंगे ना, आपकी नॉर्मल चेयर है, कोई भी पुराना pillow cover है, अगर नया भी है तो आप नया भी लगा सकते हैं, क्योंकि इसमें खटने फटने या किसी भी चीज़ का डर तो होता नहीं है, तो आप नया भी यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे बहुत सारे pillow cover रखे रहते हैं, तो इस तरह से मैं इसको इसकी नाप लेकर के थोड़ा सा फोल्ड करके मैं इसको नीचे बिल्कुल एडजस्ट कर देती हूँ। इससे काफ़ी इसका लुक जो है थोड़ा अच्छा आ जाएगा, मतलब थोड़ा सुंदर लगेगा। ये दिख रहा होगा आपको अब कितना चेयर का लुक चेंज हो गया है। अब एक और है फ्रेंड, मैं आपको बेड bedsheet का यूज़ करके बताती हूँ कि अगर आपके पास कोई प्यारी सी bedsheet है, अगर फट गई है, अगर आप चाहते हैं कि उसका दोबारा से यूज़ कर लें तो आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। वैसे मैंने यहाँ पे गर्म bedsheet यूज़ करी है और जो pillow cover है, pillow cover का सेकंड यूज़ ये होता है कि जैसे कि देखिए मेरा पिलो बिल्कुल वाइट है, क्योंकि ना मैं इसमें जितने भी पुराने pillow cover होते हैं तो मैं दो तीन बार मतलब इसी में ही इसको लगा देती हूँ, जिससे जितनी भी गंदगी होती है तो pillow cover में ही लगी रहती है। अंदर तक पिलो बिल्कुल भी गर्म गंदा नहीं होता है, क्योंकि जब आप pillow cover उतारते हैं ना तो आपके पिलोज़ काफ़ी बार देखिएगा बहुत ही गंदे काले से रहते हैं, तो बहुत गंदा और बहुत गंदा मतलब अच्छे नहीं लगते हैं। तो इसलिए मैं अपोजिट साइड से देखिए दोनों मैंने फिट कर दिए हैं बिल्कुल भी। अब मैं आपको यूज़ करके दिखा रही हूँ कि bedsheet, अगर आपके पास कोई bedsheet है पुरानी और आपको फ्रेंड अगर आपके पास कोई पुरानी bedsheet है तो इस तरीके से आप उसका pillow cover बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। मैं इसी तरीके से यूज़ करती हूँ। ये गर्म चादर है तो मैंने इसको दो पोर्शन में काट लिया है और काटने के बाद देखिए मैं इस तरीके से ही इसको एडजस्ट कर दूँगी। अगर आपके पास कोई सुंदर सी चादर भी है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास एक गर्म bedsheet थी तो मैंने इसको कट करके दो हिस्सों में और इस तरह से भी मैं इसके कवर बना लेती हूँ। तो आपको दिख रहा होगा कितना प्यारा सुंदर सा लग रहा है। अब मैं यहाँ पर ब्लैंकेट है तो हम लोग ब्लैंकेट ही यूज़ करते हैं क्योंकि ठंड का एरिया है इसलिए टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होता है, मतलब नॉर्मली ट्वेंटी टू से ज़्यादा नहीं जाता तो ठंडी ही होती है।
तो इस तरीके से नीचे ये मैं एडजस्ट कर ले रही हूँ अपना ब्लैंकेट। तो देखिए ब्लैंकेट एडजस्ट कर लिया, कितना प्रिटी सुंदर सा हमारा बेड तैयार हो गया। अब इसको थोड़ा और अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैं यहाँ पे कुशन का कुशन यूज़ करूँगी। अगर आप इससे मैचिंग रिलेटेड कुशन यूज़ कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है, बहुत बेटर है। ये देखिए ये मल्टी कलर है और एक मैरून कलर का एंड एक पर्पल कलर का है। तो देखिए काफ़ी प्रिटी सा लग रहा है। ये टेडी बेयर्स हैं दो तीन, तो दो तीन टेडी बेयर्स हैं जो कि मैं यहाँ पे रख देती हूँ और इससे भी काफ़ी सुंदर सा प्यारा लुक। तो ये हमारा देखिए bedsheet बनके तैयार हो गई है frill वाली। तो अगर फ्रेंड आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please like, subscribe, share and hit the bell icon for notification. और अपने प्यारे प्यारे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो बस यहीं पे मैं इस वीडियो का एंड कर देती हूँ and tata bye bye for the next video.